ओम संती, संगम युक का स्रेश्ट वसर स्वयम भगवान हमें साथ दे रहा है। उसने कह दिया है, बच्चे मन के सारे बोज मुझे दे कर तुम हलके हो जाओ। और एक बहुत ही सुन्दर बात कह दी, जो बाप सारे संसार के बोज उठाता है, क्या वो अपने बच्चों के बोज नहीं उठाएगा। विश्वाक करें अपने प्यारे पिता की शक्तियों पर, उसके वचनों पर और सच्छे मन से अपने मन के बोज उसे अर्पित करने लगें। समरपंता में ये भी एक सुन्दर तरीका है कि मन की सारी टेंशन, मन के सारे बोज, जीवन की सारी समस्याएं उसके हवाले करके निश्चिन्थ होकर जीवन जियें। ये रहस्य है, कई लोग क्या करते हैं, कि जीवन की समस्याएं बाबा को तो दे देते हैं, लेकिन चिन्थाएं खुद करते रहते हैं, बोज तो अर्पित कर देते हैं, लेकिन मन फिर भी भारी रहता है, तो ऐसे में समस्याइं समात नहीं होंगी, क्योंकि रहसिय है कि जब हम मन के भोज और चिंताएं बाबा को अर्पित करके हलके हो जाएं, निस्चिंत हो जाएं, तभी बाबा की शक्तियां और उनकी प्रेणाओं को हम कैच कर सकेंगे, और तभी हमारा जीवन निस्चिंत हो सकेगा, समस्याओं से मुक्त हो सकेगा, अगर चिंताओं में हम पुने ग्रस्थ हैं, तो बाबा की प्रेणाएं हम तक पहुँचेंगी नहीं, तो हल भी नहीं प्राप्त होगा, इसलिए बाबा की इस बात को, कि बच्चें अपने फिकर सारे मुझे दे कर, तुम बे फिकर बादसाह बन जाओ, फिकर मुझे दे कर फकुर ले लो, और सबसे बड़ा फकुर यही है, कौन मिला है, किसने साथ देने का वचन दिया है, कौन हमारी समस्याओं को हर रहा है, कौन हमारे से पराकर छत्र छाया बन गया है, कौन हमें हाथ पकड़ के चला रहा है, रहा दिखा रहा है, ये सुंदर अनभूती करते हुए, बे फिकर बादसा बन जाएं, यहां के बे फिकर बादसा ही, जनम जनम के बादसा बनेंगे, क्योंकि जने सिंथ है, जो बे फिकर है, वही बहुत सक्तिशाली है, जो चिंतित हैं, जो भेवीत हैं, जो परेशान हैं, वो तो मन से बहुत कमजोर हैं, इसलिए, साथ आप ये भी सोचते हों कि हमें भविस्त में कुछ नहीं चाहिए हमें तो वर्तमान में जीवन का आनंधी चाहिए तो उसके लिए भी अपने को बेफिक्र बादसा बनाना पर हम अवस्षक है तो आईए हम द्रामा के ज्यान को याद करते हुए स्वयम को बहुत हलका कर दें बहुत हलका जैसे कि का हात पकड़ कर सर्व सक्तिवान को साथी बना कर हम जंगल के राजा सेर की तर है इस कांटों के जंगल कलियोगी संसार में विश्रन कर रहे हैं ये बहुत सुन्दर स्थिती होगी तो सारा दिन आज हम ये याद रखेंगे कि मैं बेफिक्र बादसा हूं और कोई भी मन पर बोज हो तो एक बार में ये लिया आप निस्चिंत नहीं हो पाते तो बार बार ऐसा अभ्यास करें कि बाब जादा सामने हैं और हम अपने बोज की गठरी बांद कर बाबा को दे रहे हैं लो बाबा और उदर से बाबा कह रहे हैं बच्चे मैंने तुम्ह मेरे बोज ले लिये, अब तुम निस्चिंत हो जाओ, मैं आपे ही उचित समय पर इन सब को ठीक कर दूँगा। ये अभ्यास हम बार बार करेंगे और साथ साथ बहुत प्रक्तिस करेंगे, with good feeling कि मैं master सर्व शक्तिवान हूँ। अर्थात मैं बहुत शक्ति साली हूँ, मेरे साथ स्वयम भग्वान है, इसलिए यदि मैं ही निस्चिंत नहीं होंगा, तो संचार में भला और कोन होगा। ऐसे अनुभव से सारा दिन आनंद में बिताएंगे ओन स्यंति।